नमस्कार, पांच मिनट की जादुई क्लास में सभी का स्वागत है। और आप सब जानते हैं कि आरएएस प्री का पाठ्यक्रम जारी हो चुका है। और मैं आपको एक बात और क्लियर कर दूं कि पाठ्यक्रम में इन्होंने कोई भी चेंज नहीं किया है, मतलब डिट्टो कॉपी रख दिया कि भाई साहब जो पिछला पाठ्यक्रम है वही है। और आरएएस के ऊपर मैं काफी टाइम से इसके ऊपर काम कर ही रहा था। अपनी शुक्रवार से मार्केट में उपलब्ध हो जाएगी दोनों पुस्तकें। अब एक बात देखिए, खास करके <clears throat> RAS के आज तक जितने पेपर हुए, सब इंस्पेक्टर का आपको पता है आरएएस और सब इंस्पेक्टर का सिलेबस एक ही था जीके का। तो आरएएस में जितने पेपर हुए, एसआई में जितने पेपर हुए, वो सभी पेपर इसके अंदर एड है। एड का मतलब कि आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हो तो उसके अंदर ही लिखा हुआ है कि ये आरएएस 2010 में आया था, ये 2022-23 में आया था, ये सब इंस्पेक्टर में आया था क्वेश्चन, ये लाइन इस एग्जाम में आई हुई है। तो मतलब आपको पुराने पेपर स्टडी करने की आवश्यकता नहीं है, जितना पेपर हुए जितने वो मैटर इसके साथ एड है। तो दो भागों में ये किताब रहेगी, अपनी संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करेगी। अगर कोई इन किताबों को चार महीने में अच्छी तरीके से रट्टा मारकर चला जाए, उसका आरएएस प्री क्लियर हो जाएगा। इससे बढ़िया और कोई बात हो नहीं सकती है। जितने भाई बंधु देख रहे हैं अपने ग्रुप में इस वीडियो को जरूर शेयर करना। क्वेश्चन है नवीनतम जिलों पर कि ब्यावर जिले में निम्न में से किस जिले का भाग नहीं लिया गया। आपको पता है कि राजस्थान में नए जिले 19 नए जिलों की घोषणा की थी 17 मार्च 2023 को। तो कौन सा जिला किस जिले से अलग हुआ उसके ऊपर अपनी चर्चा कर रहे हैं। तो प्रश्न ये है कि ब्यावर में कौन सा भाग नहीं लिया गया। अब देखिए, अजमेर, अजमेर ब्यावर से अलग हुआ क्या? बिल्कुल हुआ। अजमेर से एक तो ब्यावर तहसील, ब्यावर, मसूदा, टोडगढ़ व विजयनगर तहसील ली गई। विजयनगर तहसील ली गई। एक तो ये याद रखिए। भीलवाड़ा से बदनौर तहसील ली गई। भीलवाड़ा से बदनौर तहसील ली गई। पाली से जेतारण व रायपुर तहसील ली गई।
अब बताओ कि किस जिले का कोई भी भाग शामिल नहीं हुआ? तो टोंक का। अब देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे बनता है कि हम कह दें कि जी नया जिला बन गया तो क्या हो गया, कितना फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है। कैसे पड़ता है कि बदनौर में आपको पता होगा कुशाला माता का मंदिर था, कुशाला माता का मंदिर। अब जो कुशाला माता का जो मंदिर है वो हम क्या याद करते थे कि जी कुशाला माता का मंदिर तो बदनौर भीलवाड़ा में है, लेकिन अब क्या बोलोगे कि जी कुशाला माता का मंदिर बदनौर ब्यावर में है। तो ये कला संस्कृति का क्वेश्चन चेंज हो गया। राजस्थान की पहली सूती मिल, राजस्थान की पहली सूती मिल और उसका नाम दी कृष्णा मिल, कहां पर है? ब्यावर में, 1889 में स्थापित। तो बताओ उद्योग धंधों में चेंज हो गया ना, इधर कला संस्कृति बदल गया, इधर ज्योग्राफी बदल गया। राजस्थान का पहला साक्षर गांव, राजस्थान का पहला साक्षर गांव मसूदा अजमेर, लेकिन अब क्या बोलोगे? मसूदा ब्यावर। मध्य अरावली की ऊंची चोटी, मध्य अरावली की ऊंची चोटी कौन सी है? टोडगढ़। क्या बोलते थे कि जी दक्षिणी अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम तो है गुरु शिखर, मध्य अरावली की टोडगढ़ अजमेर और उत्तरी की रघुनाथगढ़ सीकर, लेकिन अब टोडगढ़ ब्यावर में है। तो मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी वो भी चेंज हो गई। मसूदा पहला साक्षर गांव जो अजमेर में था वो ब्यावर में आ गया। राजस्थान की पहली सूती मिल दी कृष्णा मिल जो ब्यावर में थी, मतलब ब्यावर अजमेर में था, वो अब ब्यावर डिस्ट्रिक्ट में आ गई। एक आपने सुना होगा गिरी सुमेल युद्ध, गिरी सुमेल युद्ध कहां हुआ था? जेतारण पाली। अब पिछली भर्तियों में तो वो जेतारण पाली में हुआ, लेकिन अब की बार जो भर्ती होगी ना उसके अंदर पेपर में आएगा गिरी सुमेल युद्ध, तो ब्यावर में करके आना। क्लियर हुई बात ये? तो अब सोचो कि कला संस्कृति बदल गई, ज्योग्राफी बदल गई और इधर से हिस्ट्री बदल गई, तीनों में प्रभाव पड़ता है। आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो आप तहसीलों को रट्टा मारो कि जी ब्यावर के अंदर कौन कौन सी तहसील मिली, तो आप सीधा रट रहे हो कि जी ब्यावर में जेतारण मिल गई, मसूदा मिल गई, टोडगढ़, विजयनगर, ब्यावर तहसील मिल गई, एक रायपुर तहसील मिल गई, बदनौर तहसील मिल गई। याद नहीं रहेगा, लंबे समय तक याद नहीं रहेगा। तो आप सीधा याद रखो कुशाला माता का मंदिर बदनौर ब्यावर में है। मध्य अरावली की ऊंची चोटी टोडगढ़ अब ब्यावर में है। पहला साक्षर गांव मसूदा ब्यावर में है। पहली सूती मिल दी कृष्णा मिल अब ब्यावर में है। राजस्थान में गिरी सुमेल का युद्ध जेतारण ब्यावर में हुआ, पहले पाली में हुआ। मीरा का जन्म, मीरा का जन्म स्थल कुड़की, अब ये भी कहां चला गया है? ब्यावर में चला गया है। राजस्थान में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? कुल पचास। पचास डिस्ट्रिक्ट में केवल दो डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो तीन तीन जिलों से अलग हुए, केवल दो डिस्ट्रिक्ट। अब आपको पता है एक है जेतारण, ये ब्यावर। अब ब्यावर किस किस से अलग हुआ था? अजमेर, भीलवाड़ा, और अजमेर से अलग हुआ, भीलवाड़ा से अलग हुआ ब्यावर, और किससे अलग हुआ था? पाली से। और एक है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ भी कितने जिलों से अलग हुआ? तीन से अलग हुआ। तीन कौन कौन से? चित्तौड़, उदयपुर और बांसवाड़ा। मतलब राजस्थान में केवल से अलग हुआ। राजस्थान में केवल दो डिस्ट्रिक्ट हैं, एक ब्यावर और एक जेतारण, जो दो दो डिस्ट्रिक्ट से अलग हुए, तीन तीन से अलग हुए। बाकी कोई एक से अलग हुआ, कोई दो से अलग हुआ, लेकिन दो डिस्ट्रिक्ट हैं जो तीन तीन से अलग हुए। अब आज का आपके लिए क्वेश्चन है कि ब्यावर का संस्थापक कौन है? ब्यावर का संस्थापक कौन है? और इसका आंसर लाइव चैट में नहीं, मेन कमेंट बॉक्स में बताओगे। जितने भाई बंधु देख रहे हैं, वीडियो अच्छा लगे तो ग्रुप में शेयर करना। और ये आरएएस की दोनों पुस्तकें शुक्रवार से मार्केट में उपलब्ध हो जाएगी, तो एक बार अपने भाई बंधुओं को जरूर बताना। और अगर आप ऑनलाइन जुड़े तो ये रहा, और ऑफलाइन हमारे साथ आना चाहें तो RAS first grade, second grade, REET सब नए बैच शुरू हो चुके हैं। ज्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें। जय हिंद, जय भारत।